हर संभव सहायता पहुंचाने के लिए तैयार है जी ट्विंटी के प्रसेडेंट के तौर पर भारत आप सभी का हार दिख स्वागत करता है इस समय जिस स्थान पर हम एकत्रित है यहां से कुछी किलोमेटर के फासले पर लगभग धाई हजार साल पुराना एक स्थम्ब लगा हुआ है इस तंब पर प्राक्रित भाशा में लिखा है हेवं लोकसा हित मुखेती अथ यम नातिसु हेवं अर्थात मानवता का कल्यान और सुक सदेव सुनिश्चित किया जाए दाहजार साल पहले भारत की भूमी ने यह संदेश पूरे विश्व को दिया था आईए इस संदेश को याद कर इस जीट पेंटी समीट का हम आरंब करें 21 सदी का यह समय पूरी दुनिया को नई दिशा दिखाने वाला और नई दिशा देने वाला एक महत्वपुन समय है यह वो समय है जब बर्सों पुरानी चुनोतियां हमसे नए समाधान मांग रही हैं और इसलिए हमें human centric approach के साथ अपने हर दाईत्व को निभाते हुए ही आगे बढ़ना है friends COVID-19 के बाद विश्व में एक बहुत बड़ा संकट विश्वास के अभाव का आया है युद्ध ने इस trust deficit को और गहरा किया है जब हम COVID को हरा सकते हैं तो हम आपसी विश्वास पर आये इस संकट पर भी विजय प्राप्त कर सकते हैं आज G20 के President के तोर पर भारत पूरी दुनिया का आवान करता है कि हम मिलकर सबसे पहले इस Global Trust Devisit को एक विश्वास एक भरोसे में बदले जो हम सभी के साथ मिलकर चलने का समय हैं और इसलिए सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास का मंत्र हम सभी के लिए एक पथ प्रदर्शक बन सकता है बैश्विक अर्थिववस्ता में उथल पुथल हो, नौर्थ और साउथ का डिवाइल हो, इस्ट और वेश्ट की दुरी हो, फूल, फ्यूल और फर्टिलाइजर का मेनेजमेंट हो, टेरिजम और साइबर सिकुरिटी हो, हेल्थ, एनरजी और वाटर सिकुरिटी हो, वर्तमान के साथ ही, आने वाली पीजियों के लिए हमें इन चुनवतियों के ठोज समाधान के तरफ बढ़नाई होगा। फ्रेंक्स, भारत की G20 प्रसिडेंसी, देश के भीतर और देश के बाहर, इंक्लूजन का सबका साथ का प्रतिक बन गई है। भारत में ये पीपर्स G20 बन गया, करणों भारतिये इस से जुडे, देश के साथ से ज्यादा शहरों में, दोसों से ज्यादा अधिक बैठके हुई। सबका साथ की भावना से ही भारत ने प्रस्ताव रखा था, कि अफरिकन यूनियन को G20 की स्थाई सदस्यता दी जाए। कि अपरीश्या है। कि अचला शहरों दूनिया शहरों में ये गिक सियाना शाली और कि जाए conception ।